Hello guys, welcome back. आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ सॉ मूवी का थर्ड पार्ट। अगर आप लोग अभी तक इसका फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट नहीं देखे हैं तो ये पार्ट आप लोगों को बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, इसलिए पहले वो देखिए। ऊपर आई बटन पे और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। Now let's start the explanation. तो ये मूवी वहीं से शुरू होती है जहां सॉ टू खत्म हुई थी। एमेंडा डिटेक्टिव एरिक मैथ्यूज को बाथरूम में लॉक करके जाने के बाद एरिक हैक्सो से चेन को काटने की कोशिश करता है, लेकिन काट नहीं पाता है। तब उसे डॉक्टर गॉर्डन का कटा हुआ पैर दिखता है, जिसको देख के वो समझ जाता है यहाँ से निकलने के लिए उसे भी अपना पैर को काटना होगा। वो ट्राई तो करता है लेकिन काट नहीं पाता है। देन उसे वही टॉयलेट लीड मिलता है जिसे एडम ने जेब को मारा था। वो उस लीड से पैर का हड्डी तोड़ के उस चेन से आज़ाद हो जाता है। अब इसके छः महीने बाद lieutenant Rigg, detective Kerry and detective Hoffman को जिक्सो का और एक विक्टिम ट्रॉय का डेड बॉडी मिलता है। इस टेस्ट में ट्रॉय के बॉडी पार्ट्स में हुक घुसा के उसे चेन से बंधा गया था, साथ में एक टाइम बॉम्ब भी रखा गया था। बचने के लिए ट्रॉय को अपने बॉडी से सारे हुक्स को खोल के इस रूम से भागना होगा, लेकिन दिए गए टाइम के अंदर ट्रॉय सारे हुक्स को खोल नहीं पाता है और बॉम्ब ब्लास्ट से मारा जाता है। पर डिटेक्टिव केरी को लगता है ये जिक्सो का काम नहीं है, क्योंकि इस रूम का दरवाजा पहले से ही सील्ड था। दैट मीन्स अगर ट्रॉय अपने टेस्ट में पास भी हो जाता फिर भी वो इस रूम से बाहर नहीं जा पाता। उसका मरना तो पहले से ही तय था, which is against Jigsaw's method. Jigsaw हमेशा फेयर गेम खेलता है और विक्टिम्स को सेकेंड चांस देता है। इसका मतलब जिक्सॉ के साथ दूसरा कोई है जो गेम प्लान को बदल रहा है। केरी अपने घर जाती है और डिटेक्टिव एरिक मैथ्यूज के गायब हो जाने के कारण से बहुत डिप्रेस रहती है। इसके लिए वो खुद को ही दोषी मानती है। ट्रॉय के मर्डर स्पॉट से मिले वीडियो टेप को देखते टाइम मॉनिटर पे वो खुद को देख पाती है। दैट मीन्स उसके रूम में कैमरा लगा हुआ है। वो चेक करने जाती है और ठीक उसी टाइम पीछे से कोई पिग मास्क पहने इंसान उस पर हमला करता है। होश में आने पर वो खुद को जिक्सॉ के गेम में पाती है। उसे एक डिवाइस पहनाया गया था जिसका हुक उसके रिब्स के साथ अटैच था। इस डिवाइस को खोलने के लिए इसका लॉक को खोलना होगा, पर इसका चाबी इस एसिड से भरा बीकर के अंदर है और कोई ऑप्शन ना होने के कारण वो उसमें से चाबी को निकालती है, लेकिन लॉक खोलने के बाद भी वो डिवाइस को अपने आप से अलग नहीं कर पाती है। वो समझ जाती है उसका बचना नामुमकिन है, तो वो गिव अप कर देती है और तुरंत डिवाइस एक्टिवेट होके उसके रिब केज को फाड़ के रख देता है। नेक्स्ट सीन में हम लोग लिन डेनलॉन नाम के एक डॉक्टर और जेफ नाम के एक आदमी को देख पाते हैं। जेफ का बेटा एक कार एक्सीडेंट में मर चुका था, इसलिए जेफ ऑल द टाइम उस एक्सीडेंट से जुड़े लोगों से बदला लेने के बारे में सोचता रहता था।
जिक्सॉ के ऑर्डर से इन दोनों को भी किडनैप कर लिया जाता है। जिक्सॉ उसके ब्रेन कैंसर के लास्ट स्टेज में था और उसके पास बस कुछ ही टाइम बचा हुआ था। अमेंडा लिन के गले में एक डिवाइस लगा देती है जिसमें पांच शॉटगन सेल्स लगा हुआ है। फिर लिन को एक स्ट्रेट फॉरवर्ड से गेम दिया जाता है जहां उसे जिक्सॉ को तब तक जिंदा रखना होगा जब तक ना जेफ का गेम खत्म हो जाए। इसी दौरान अगर जिक्सॉ मारा जाए या फिर लिन यहां से भागने की कोशिश करे तो उसके नेक पे लगे हुए डिवाइस एक्टिवेट होके पांच शॉटगन सेल्स उस पर फायर कर देगा। दूसरे तरफ जेफ होश में आते ही खुद को जिक्सॉ के गेम में पाता है जहां उसे कुछ टेस्ट में से गुजरना होगा और फाइनली वो उस इंसान तक पहुंच जाएगा जिसके कारण उसका बेटा अब इस दुनिया में नहीं है। लेकिन अगर वो इस टेस्ट में फेल हो जाए तो वो हमेशा के लिए इसी जगह पे कैद हो जाएगा। In his first test Jeff enters a freezer room and finds a woman named Danica Scott. ये एक लौती आई विटनेस थी उस ड्रंक एंड ड्राइव एक्सीडेंट का जिसमें उसका बेटा मारा गया था। लेकिन कोर्ट के चक्करों से बचने के लिए डेनिका ने गवाही नहीं दी थी जिसके कारण वो ड्रंक ड्राइवर बच गया था। डेनिका को नेकेड करके पोल्स के साथ चेन से बांध के रखा गया था और उसके बॉडी पे आइस कोल्ड वाटर स्प्रे किया जा रहा था। अब जिक्सो जेफ को दो ऑप्शन देते हैं। पहला, वो डेनिका को माफ कर दे और लॉक खोल के उसे बचा ले, एंड दूसरा, जेफ डेनिका को ऐसे ही मरने के लिए छोड़ दे और अपना बदला पूरा कर ले। डेनिका को तड़पते हुए देख के जेफ उसे माफ कर देता है, लेकिन उस लॉक का चाबी कुछ फ्रोजन मेटल पाइप्स के पीछे रखा हुआ था जो जेफ के लिए ले पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। कैसे भी करके जेफ चाबी तो ले लेता है, लेकिन तब तक डेनिका मर चुकी थी। इन हिज सेकेंड टेस्ट उसे वही जज मिलता है जिसने उस ड्रंक ड्राइवर को बस छह महीने का सजा सुना के छोड़ दिया था। वो एक टैंक में चेन से बंधा हुआ है और उस पे मरे हुए सुअर का मांस के कीचड़ लगातार डाला जा रहा है। जेफ के पास फिर से वही दो ऑप्शन है, या तो वो उसे बचा ले या फिर मरने के लिए छोड़ दे। लेकिन उसे बचाने के लिए जेफ को अपने बेटे के आखिरी बिलोंगिंग्स यानी कि उसके कुछ टॉयज और फोटोज को जलाना होगा, क्योंकि उस लॉक का चाबी इसी टॉयज और फोटोज में छुपा हुआ है और ये सारे जलने के बाद ही उसे वो चाबी मिलेगा। जज को डूबते हुए देख के जेफ उसे माफ कर देता है, अपने बेटे के बिलोंगिंग्स को सेक्रीफाइस करते हुए जज को बचा लेता है। On the other side Jigsaw की हालत खराब होने लगती है, जिसे देख के अमेंडा बहुत डर जाती है। तब डॉक्टर लिन सर्जरी करती है जिससे जिक्सॉ को थोड़ा रिलीफ मिलता है। सर्जरी के टाइम जिक्सॉ अपनी वाइफ को हेलुसिनेट करते हुए लिन की हाथ पकड़ लेता है, जो देख के अमेंडा गुस्से से बाहर चली जाती है और उसी के साथ हम लोग अमेंडा की पास्ट के बारे में जान पाते हैं। जिक्सॉ के टेस्ट में पास करने के बाद वो जिक्सॉ को मेंटोर बनने लगी थी और उसका हेल्प करने लगी थी। सॉ के पार्ट वन में एडम को किडनैप करने वाली और कोई नहीं, अमेंडा ही थी। इतना ही नहीं, जिक्सॉ और अमेंडा ने मिलकर ही वो बाथरूम वाला गेम सेटअप किया था। गेम खत्म होने के बाद अमेंडा ने एडम को भी मार दिया था क्योंकि वो तब भी जिंदा था। अमेंडा अब इतना परेशान हो जाती है कि वो खुद को ही चोट पहुंचाने लगती है। इसी दौरान उसे उसके नाम की एक लेटर मिलता है जिसे पढ़कर वो और भी टूट जाती है। मीनवाइल जेफ अपने थर्ड टेस्ट वाले रूम में पहुंच जाता है जहां वो उसके बेटे के किलर टिमोथी यंग के फेस टू फेस होता है। टिमोथी का हाथ, पैर और गला एक ट्विस्टिंग मशीन के साथ बांध कर रखा गया था और उसे छुड़ाने का चाबी एक शॉटगन के ट्रिगर के साथ बंधा हुआ था। जिक्सो यहाँ भी उसे वही तो ऑप्शन देते हैं, पर टिमोथी को इस हाल में देखकर जेफ उसे भी माफ कर देता है और चालाकी से चाबी को लेने की कोशिश करता है, बट एक्सीडेंटली वो गन शॉट जज को लग जाती है और वो वही मारे जाते हैं। टाइम रहते जेफ टिमोथी का लॉक खोल नहीं पाता तो टिमोथी भी मर जाता है, लेकिन तब भी जेफ अपने टेस्ट में पास हो जाता है क्योंकि उसने सारे लोगों को माफ कर दिया था। अब वो अपने फाइनल टेस्ट की तरफ बढ़ने लगता है जहां उसे एक गन मिलता है। उधर सर्जरी खत्म होने के बाद जिक्सो और डॉक्टर लिन प्राइवेट में बातें करने लगते हैं, जहां जिक्सो लिन से उसके हस्बैंड और फैमिली के बारे में पूछता है। देन अमेंडा आके जिक्सो को बताती है जेफ ने उसका थर्ड टेस्ट पास कर लिया है और वो फाइनल टेस्ट के लिए इधर ही आ रहा है। गेम के रूल्स के हिसाब से जिक्सो अब डॉक्टर लिन को छोड़ देने बोलता है, लेकिन अमेंडा उसे छोड़ना नहीं चाहती। उसके हिसाब से टेस्ट में पास करने के बाद भी कोई भी इंसान नहीं बदलता। अमेंडा ने यह गेम विक्टिम्स को बदलने के लिए नहीं, उन्हें सजा देने के लिए डिजाइन किया है। ठीक वैसे ही जैसे ट्रॉय और डिटेक्टिव केरी अपने ट्रैप से निकल नहीं पाए और मारे गए। She also reveals that bathroom से निकलने के बाद अमेंडा और एरिक के बीच लड़ाई हुआ था, जिसमें अमेंडा जीत गई थी और उसे तड़पते हुए मरने के लिए छोड़ दी थी। सॉ के फर्स्ट पार्ट में उसने एडम को भी इसीलिए मारा था क्योंकि वो उसे भी सेकंड चांस नहीं देना चाहती थी। अमेंडा खुद को एज ए मर्डरर एक्सेप्ट कर लेती है। जिक्सॉ के वार्न करने के बाद भी अमेंडा डॉक्टर लिन को शूट कर देती है और तभी जेफ वहां पहुंच जाता है। लिन की हालत को देखकर जेफ अमेंडा को भी शूट कर देता है, जिससे लिन और अमेंडा दोनों ही बुरी तरह से घायल हो जाते हैं। तब जिक्सॉ सारे सीक्रेट्स को रिवील करते हैं। वो अमेंडा को बताते हैं जेफ और लिन हस्बैंड वाइफ है, जो अमेंडा को पहले नहीं पता था। इतना ही नहीं, ये टेस्ट जेफ या लिन के लिए नहीं, ये टेस्ट तो अमेंडा के लिए था। She was being tested on her will to keep someone alive. Jigsaw को ऑलरेडी पता था कि अमेंडा सारे विक्टिम्स को आखिर में मार देती थी, इसीलिए उसने अमेंडा को लास्ट बार चांस दिया था खुद को बदलने के लिए। लेकिन अमेंडा इस टेस्ट में फेल हो गई और गोली लगने से आखिर में खुद ही मर गई। अब जिक्सो जेफ को फाइनल टेस्ट देते हैं, जिसमें वो चाहे तो जिक्सो को मार सकता है या फिर माफ कर सकता है for all the pain he has caused him and his family. अगर जेफ उसे माफ कर देगा तो वो लिन के लिए एक एम्बुलेंस बुलाएगा जिससे लिन बच जाएगी। पर जेफ इतना इरिटेट हो चुका था कि वो बिना सोचे समझे ही जिक्सॉ का गला एक सर्कुलर सॉ से काट देता है। जिक्सॉ के मारे जाते ही इस रूम का दरवाजा अपने आप लॉक हो जाता है और लिन की कॉलर डिवाइस एक्टिवेट होके वो भी मारी जाती है। देन जेफ को एक टेप रिकॉर्डर मिलता है जिसमें से जिक्सॉ उसे बताते हैं जेफ इस टेस्ट में फेल हो गए क्योंकि उसने आखिर में जिक्सॉ को मार डाला और जेफ की बेटी कहाँ है ये बस जिक्सॉ को ही पता था। उसे उसकी बेटी को पाने के लिए फिर से एक गेम खेलना होगा और उसे ये गेम जल्दी खत्म करना होगा, नहीं तो उसकी बेटी ऑक्सीजन की कमी से मर जाएगी। मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो गाइज ये था सॉ पार्ट 3 का हिंदी एक्सप्लेनेशन। इसके आगे का इंसिडेंट्स नेक्स्ट पार्ट में हमें पता चलेगा। जानने के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। So that's it for today and thanks for watching.